ओम स्याद्टी हम जो कुछ देखते हैं और सुनते हैं उस पर हमारा चिंतन होता रहता है ये अर्थ सुनने से ये अर्थ चिंतन इस वर ये महवा किछ सुनने से महान चिंतन हम यदि देखते हैं इस अंसार को ये तो म्रत प्राए है ये तो समाथुआ की हुआ यदि हम देखते हैं आत्माओं को यदि हम सब कुछ सुनते हुए उसे टर्न करते रहते हैं निगेटिव को पोजीटिव में तो हम स्रेश्टिस्थिती में इस्थित रह सकते हैं तो यदि कोई हमें कुछ सुनाने आए और हम उसको सुनकर ग्रहन कर लेते हैं उस अनुसार अपनी धानाएं बना लेते हैं तो इससे हमारा चिंतन व्यर्थ बहुत जाएगा और दूसरी आत्माओं के लिए अवगुनी द्रश्टी हो जाएगी और उससे हम वैसा ही व्यभार करेंगे इसलिए यदि कोई व्यर्थ सुनाता है तो उसको समर्थ में बदल दें बोल बहुत इंपोर्टेंट है ये मनुस को महान भी बना सकते हैं ये बोल वरदानी बोल भी हो सकते हैं और ये बोल किसी की श्यानती भी छीन सकते हैं अपने चित से क्रोद को समात करके योग युक्त होकर अंतरचित को सीतल करें हमारे मन में किसी के लिए ज़रा भी क्रोध भाव नहीं होना चाहिए अन्यथा हम अंदर अंदर गरम होते रहेंगे हमारी सीतल का स्यांति की सक्ति जल कर नस्थ होती रहेगी ये क्रोध हमारी विवेच शक्ती को नास्त कर देता है हमारी नेने शक्ती से गड़बडा जाती है इसलिए चित को सीतल स्यांत करते रहें हमें इस जीवनी में इतना बड़ा भाग्य मिला स्वयम भगवान बाब बन कर अपना प्यार हम पर लुटा रहा है प्यार से हमारी पालना कर रहा है उसके प्यार को हम सब देख लेते हैं जो वो अव्यक्त रूप से इसका रुपस्थित होते हैं कितना प्यार देते हैं वो हम सब को हम सभी के लिए उनके दिल में कितना अठा प्यार है जो वो कहते हैं, जब बच्चे दुखी होते हैं, तो मुझे भी जैसे बे आरामी हो जाती है, भगवान को भी फील होता है, मेरे बच्चे दुखी ना हो, ये स्रेश्ट पत्पर सराही अग्रसर हैं, और अपने भाग्ये को महान बनाते चले, जिनी तंसार को दुखों से कैसे कर पाएंगे, तो बाबा के इस प्यार को हम महसूस करें, और उसकी याद में मगन हो, जितना जितना हम उसे ज़्यादा याद करते हैं, उसकी करेंट हमें मिलती जाती है, और ये करेंट हमारे जनम जनम के विकर्मों को नस्ट कर देती है, विकारों को नस्ट कर देती ह तो हम अपने सब्दों पर भी बहुत ध्यान दें हम कम बोलने की आदख डालें क्योंकि जो मनुसंतर मुकी नहीं है जो धैरिये चित्त और गंभीर नहीं है उसे योक कर सुख नहीं मिल सकता भाहि ये मुक्ता तो बाहर की ओर हमारा कर्शन कर देती है क्योंकि ये देख पांच तत्वों से बना हुआ है तो ये पांच तत्वों की दुनिया उसे खींचने लगती है रंतु हमें तो अपने घर जाना है ये सब कुछ यहीं छोड़ कर हमारी तो पांच जार साल की यात्रा पूरी हो रही है तो आज सारा दिन ये दो अभ्यास करते रहेंगे हमारी पांच जार साल की यात्रा पूरी हो रही है उपर से अब बाबा की करेंट मुझे मिल रही है फील करेंगे इस करेंट को और सब कुछ छोड़ कर मैं आत्मा वापिस जा रही हूँ अपने घर और महां रैठ गई उन्हें बाबा के पास उसके किर्णों के मीच ये दोनो अभ्यास आज सारा दिन करके अपनी तकस्या को और गहम बनाएंगे ओन से दिन